लो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं पॉलिनॉमियल चैप्टर से स्टेंडर फॉर्म, इंडिक्स फॉर्म और कोईफिशन फॉर्म के एक्जामपल एक्स्प्रेंड करने जा रही हूँ, बट उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, क्या आप चैनल इसका हमें स्टेंडर फॉर्म, इंडिक्स फॉर्म और कोईफिशन फॉर्म फाइंड करना है, तो सोलूशन, पहले जो गिवन एक्वेशन है, हम उसे आज़ेटीज ले लेंगे, 3X स्क्वेर प्लस 2X तू दपावर 4 प्लस 5, स्टेंडर फॉर्म में लिखने के लिए हमें ज दिसेंडिंग पावर आफ वेरियेबल एक्स, एक्स का दिसेंडिंग पावर आफ वेरियेबल हम अरेंज करेंगे, याने सबसे पहले बड़ा पावर है 4, तो पहले आजाएंगा 2X तू दपावर 4, 4 के पावर, हाइस्ट पावर के बाद में यहाँ पर है मारे पास 3X स्टेंडिंडर और कॉंस्टेंडर तर्म यह हम जीए पावर कहेंगे, लिख यह हमारा होगा यह geçt out है 1166, तो इसेंटिंडर हो możli और पावर आफ यहोग में हें इंडिक्स अच्डान घाएं, पावर के पावर 3 चाहिए हैा इक्स का उन्हें हैं फिर है ङोआरे पास्ताई उ x2 के बाद में x का term चाहिए था वो भी नहीं है तो हमें वो लेना है याने 2x to the power 4 के बाद में 3 का term नहीं है तो 0x to the power 3 जो नहीं है उसको 0 के साथ में power लेना plus 3x2 का term है तो square का term as it is x का term नहीं है इसके लिए 0x plus constant term यह हो गया हमारा index form index form के बाद में आता है coefficient form coefficient form coefficient form में जो power है उसके साथ में जो भी number है वो लेना है जैसा यहाँ पर x to the power 4 के साथ में number है 2 2 फिर यहाँ पर x to the power 3 के साथ में 0 0 x square के साथ में number है 3 फिर x के साथ में 0 और यह 5 यह हो गया हमारा coefficient form Okay, thank you.